नमस्कार, आप देख रहे हैं India News डिजिटल और मैं हूं सचिन। इंडिया की तीसरी बैठक होने वाली है 30 और 31 तारीख को और इस बार ये बैठक होगी मुंबई में। कहा जा रहा है कि इंडिया का I N D I A यानी कि विपक्ष का जो गठबंधन है उसका इस दिन लोगो रिलीज किया जाएगा। लेकिन उससे पहले ही तमाम तरह की राजनीतिक खबरें, क्या सब कुछ इंडिया के भीतर ठीक है या नहीं, ये आने लग गई हैं। एक खबर तो आई है बिहार से, बिहार खेमे से, जिसमें पहले भी आई थी कि नीतीश कुमार, जब ये बैठक बेंगलुरु में हुई थी तब भी ये खबर आई थी कि नीतीश कुमार जल्दी वहां से निकल गए। क्या नीतीश कुमार नाराज़ हैं क्योंकि वहां पर संयोजक ना बनाए जाने को लेकर के जो है घोषणा अब नहीं की गई थी। लेकिन नीतीश कुमार ने बाद में साफ कर दिया था नहीं वो कार्यक्रम कोई और था, मैं नाराज़ नहीं हूँ। अब यहाँ पर खबर आ रही कि नीतीश कुमार सिर्फ संयोजक बनाए जाने को लेकर के खुश नहीं है। लालू ने कह दिया कि अगर यहाँ बिहार से कोई संयोजक नहीं होता है तो किसी और राज्य से बना लीजिए, हमारे को कोई दिक्कत नहीं है। ये भी एक खबर आ रही है कि इसको लेकर के जो है तलवारें खिंच सकती हैं। वहीं दूसरा ये कि सिर्फ लोगो जारी करने को लेकर, लेकर के एक कुछ नेता कह रहे हैं कि सिर्फ लोगो जारी किया जाएगा, यानी कि कांग्रेस कह रही है कि लोगो जारी किया जाएगा और जो बाकी लोग कह रहे हैं कि लोगो जारी किया जाएगा। लेकिन और इसके साथ जो बाकी और कुछ और लोग हैं वो ये कह रहे हैं कि उसी लोगो पर जो है चुनाव भी लड़ा जाए। अब देखना यह कि इसमें क्या सहमति बनती है। वहीं दूसरी तरफ एक और बहुत इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट इसमें सामने आ रही है, वो ये सामने आ रही है कि मायावती मायावती ने उस वक्त तो किसी भी खेमे से हाथ मिलाने से या किसी भी खेमे से या यूं कहें कि एक तरह से न्यूट्रल रह करके अपनी भूमिका निभाने की कोशिश की थी, लेकिन फिलहाल कोशिश ये की जा रही है कि इंडिया की तरफ से अंदर खाते जो है मायावती को अप्रोच किया गया है और मायावती जो है आ भी सकती हैं इंडिया के साथ, यानी कि विपक्ष के गठबंधन के साथ। तो क्या मायावती आएंगी और विपक्ष का बेड़ा पार लगाएंगी? और अगर मायावती आती है तो ये गठबंधन कितना मजबूत हो जाएगा? क्योंकि फिलहाल मायावती ने, क्योंकि सब जानते हैं कि मायावती का अपना एक, एक समर्पित वोट बैंक है जो उन्हें वोट करता है, उनका एक कैडर बेस्ड वोट बैंक है जो हमेशा से उनके साथ रहा है, वोट करता है। लेकिन आ, अब उनका साथ आना, क्या वो साथ आएंगी? अब आगे चुनाव भी है, 80 सीटों पर चुनाव लड़ना, मायावती की सीट की टिकट की सब जानते हैं कि चुनावी कीमत भी बहुत होती है। अब जब आ जाएंगी यहाँ पर तो किस तरीके से वो चुनावी कीमत होगी, या फिर जो है न्यूट्रल ही रह करके चुनाव लड़ेंगी। तो ये देखना होगा आने वाले दिनों में किस तरीके की रणनीति जो है इंडिया जो अपने भीतर तैयार करता है, क्योंकि इससे पहले घमंडिया और तरह के नाम जो है इस गठबंधन को दिए गए।
ये भी कहा गया कि देखिए यहाँ पर मध्य प्रदेश चले गए हैं अरविंद केजरीवाल, छत्तीसगढ़ चले गए अरविंद केजरीवाल, चुनाव लड़ने की घोषणा कर रहे हैं, कैसे एक दूसरे को गाली देंगे। सात सीटों पर अकेले चुनाव लड़ेगी Congress वाले बयान आए थे, ये गठबंधन साथ नहीं रह पाएगा। लेकिन वहीं भूपेश बघेल ने कह दिया था कि 2023 के लिए तो भले हम एक दूसरे के सिर फोड़ लें, यानी कि अरविंद केजरीवाल यहाँ पे आके लड़ लें, मेरे खिलाफ लड़ लें, ये तो हमने 2024 के लिए बनाया। खैर देखते हैं 2024 के लिए कितना टिकाऊ टिकता है ये गठबंधन, इस बैठक पर नजर रहेगी।